हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो दा पिके टूटोरियल तूदे विल डिसकस अवाउट वाउट वाउट तो गेट ता लिस्ट ओफ कॉलम नेम्स डेटा टाइप क्लास ओफ डेटा फ्रेम इन आरे स्टोडियो तो लेट्स इस्टार्ड फर्श्टली वे इंपोर्ट ओर डेटा दे पास में साथ कोलम अपर फिर यह झाशर हैं इन चीज़ के बारे में यह डेटा फ्रेम है इसके बारे में हम complete information लेंगे हम तो देखे क्या क्या होता है इसके अंदर हम देखते हैं अभी तो पहले हमारी जो command है वो command है हमें ये पता करना है हमारी data frame के अंदर कि हमारी data frame के अंदर जो column है उसको open की बिना हमें उन column के नाम पता करना है कि कौन कौन शे कॉलम है और इसके जुर्थ क्यों पड़ती है suppose that हम किसी डेटा के उपर अनल्सिस कर रहे हैं और हमारे पास में multiple data है तो हमें multiple data frame को open करनी की जुर्थ नहीं पड़नी चाहिए अगर हम multiple data frame को open करेंगे तो इसमें तो बहुत कम data है इसलिए easily open हो जाती है suppose that इसमें करोडों का data होता तो ये open होने में बहुत ज़्यादा time लेती तो इस तरीके से हमारा server hang हो जाता तो इसका use करके हम data frame के column का utilize कर सकते हैं suppose that हमें किसी data frame है past data frame है हमें पहली और दूसरी data frame और चोथी data frame इन तेनों का column चाहिए तो हम वो column direct code के थूरू ले सकते हैं हमें इसके लिए data frame का open करने ज़र नहीं होने चाहिए तो देखते हैं column name कैसे लेंगे तो इसके लिए कमांड होती है col na mes column names इसमें हमें df1 data frame का नाम लिख देना है तो हम देखेंगे हमारे पास में नीचे column के नाम आ गए employee code, first name, last name, salary, gender, city और cell और यहां से हम column name को copy करकर हम filter या फिर कुछ भी और किसी कमांड में यूज कर शकते हैं उसको उसके बाद में हमें अगर देखना है कि इनकी class क्या है जो df1 है यह हमें पता है कि data frame है ठीक है, suppose that हम इसकी class check करते हैं जैसे हमने class check की df1 df1 की class क्या आगई हमारे पास में data frame आगई ठीक है, हम यह कह देंगे कि जो भी data होता है ऐसे लिखा होता है, उसकी data frame होगी नहीं, ऐसा नहीं है अगर मैं यहां पर df2 लिख देता हूँ और इसके आगे मैंने 5 लिख दिया, अब इस df2 को मैंने run किया run करने के बाद में df2 किसमें चला गए, value में चला गए अब मैंने इसकी class देखी df2 की, df2 की class देखूँगा तो क्या मिलेगी इसकी अभी देख लेते हैं, df2 इसको run किया इसके देखी class क्या गई, numeric आ गई suppose that मेरे पास में एक data frame हो रहे है, df3 है और उसमें लिखा हुआ है ram और इसको मैंने run किया तो run करने के बाद में हमने इसकी class देखने चाहिए कि इसकी class क्या है df3 तो इसकी class क्या गई, character आ गई क्योंकि run क्या है, character है तो इसकी class क्या गई, यहाँ पे character आ गई अब हमें क्या करना है कि यह तो हो गई एक complete data frame, जो df1 है df1 के आगे बहुत सारी column भी है df1 में क्या है, बहुत सारी column भी है तो उन column की especially हमें data frame की हमें class देखनी है तो हम यहाँ पे class लिखेंगे फिर df1 लिखेंगे उसके बार dollar का sign और हमारे पास में बहुत सारी column आ गई इस df1 के अंदर के तो हमें देखना है जैसे हमें first name की देखनी है या employee code की देखनी है हम employee code की देखेंगे किसकी class क्या है तो देखें character value आ गई character आ गई अब देखते हैं हम class df1 के अंदर किसकी हम देख लेते हैं cell की देख लेते हैं कितनी cell हुई है तो इसकी क्या आ गई integer आ गई तो इस command का यूज़ करके हम data frame के अंदर उसका data type क्या है वो हम देख सकते हैं integer है character value है या फिर factor है यह सभी चीज हम देख सकते हैं ओके next है हमारे पास में कि हमें complete देखना है एक साथ हमें class मालो कि इसमें तो एक एक दिखाई दे रहा है अभी जो मैं command बताऊंगा उसमें आप सभी की command एक साथ देख सकते हो जैसे क्या लगान होगा इसमें हमें इसमें हमें df1 और यहाँ पर लिख दूँगा मैं class df1 की class ठीक है इसको मैं run किया यह देखिए सभी के नाम आ गए कि cell जो है उसका integer है, city का character है gender character है, salary integer है यह सभी information आ गए हमारे पास में ठीक है next जो है, उसमें हमें और भी deeply जाना है कि इसके अंदर जो है, उसमें column क्या क्या है, full information लेनी है, तो हमें str command यूज करनी होगी, इसमें हम data frame का नाम लिख देंगे, यह देखिए हमारे पास में data frame आ गई, जिसमें 10 object हैं और 7 variable हैं, जिनमें employee code है वो character है, first name character है last name character, salary integer gender character है, city यह है और इनके अंदर इनके नाम भी आ गए, मतलब कि एक view आ गए हमारे पास में कि यह हमारे column है यह हमारे उनके data type है और इस column के अंदर क्या क्या लिखा है, ऐसे हमारा data है उमीद है दोस्तों आपको दी हुई जानकारी समझ में आई होगी कुछ भी confusion है comment box में पूछे, instagram पे पूछे facebook page में पूछे और channel को like, comment, subscribe और share ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में Thank you very much